Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyan Lab So I hope that I am audible and I am visible to everyone Yes everybody, okay So आज का ये जो सेशन इस सेशन में हम स्टार्ट करने वाले आपका Origin and evolution of life वाला जो one shot chapter है वो इसका boards का weightage कितना है? Approximately 4 to 6 marks और CET का भी weightage इसका कितना है? Approximately 4 to 6 marks तो इस chapter को option में मत छोड़ना क्योंकि ये simple chapter है इसमें से जो difficult topics है वो मैं आपको बता दूँगी जो आप option में छोड़ सकते हो या जग जादा important नहीं है जिसको सिर्फ एक एक बाद read किया तो भी हो जाएगा ठीक है? और जो easy topics है वो आप आदाम से कर सकते हो ये one shot video आपके board exams और आपके MSTCET दोनों के लिए useful है तो दोनों के बच्चे इस video को देख सकते हैं सबसे important बात अभी तक हमने जितने भी one shot lectures complete किये हैं ये सारे one shot lectures आपके boards के लिए बहुत ज्यादा helpful होंगे तो अगर आपने one shot lectures नहीं देखे हैं तो आप one shot lecture का playlist जाके check करो recent one shot में आपको और आपको आज का chapter का one shot मिल जाएगा तो उसमें आपको यहां पे जाने के बाद ये free material section में आपको free notes मिलते हैं ये free notes जब आप लोग open करते हो ना तो first या second attempt में ये notes open नहीं होता है क्योंकि ये notes का file heavy है तो इसलिए आपको back करके अपना background में जो भी apps चल रहा है और फिर से बाप इस app खोलो और notes open करने के कोशिश करो तो notes open हो जाएगा और कोशिश करना कि आपके phone में WPS office हो तो उससे easily notes जल्री open हो जाता है तो अगर आप पे notes open नहीं हो रहे हैं इसका मतलब उसकी file heavy है तो आपके mobile में space issue होगा या तो फिर net flow होगा जिसके बज़े से notes open नहीं होते हैं यह जितने भी chapter के one shot videos है यह सारे के सारे में free material वाले section में upload कर देती हूं lecture खतम होने के बाद तो आप वहां से भी notes का reference ले सकते हो और mhtcet बच्चों के लिए जो हमने crash course रखा है यह crash course भी आप लोग join कर सकते हो वर्दान 1.0 इसमें आपको बहुत सारे mock test mhtcet syllabus का live lecture with mcqs and with 2023 वाले जो shift वाले questions थे वह सारे questions आपको solve कर रहे जाए जाएंगे इसके बारे में ज्यादा information चाहिए तो app का help line number है आप जब app download करोगे तो उस पर ही आपको help line number मिल जाएगा आप उस help line number के call करके या message करके पूछ सकते हो ठीक है चलो so start करते है lecture yes everybody छोटा सा chapter है simple सा chapter है तो ज्यादा tension नहीं लेना है बहुत सारे बच्चे अभी comment करेंगे कि ma'am control coordination कब लोगे control and coordination कब लोगे बटा जैसे ही मेरे गली की हालत थोड़ी ठीक हो जाएगी तो मैं control and coordination वाला chapter भी ले लूँगी मुझे पूरा बायो का syllabus पढ़ाना है आप लोग tension मतलो थोड़ा सा patience रखो और जिसके अंदर patience नहीं है तो पिछले दो साल तीन साल के control and coordination चैप्टर के one shot वीडियो है आप लोग वो one shot वीडियो जाके पढ़ सकते हो अपना पुराना one shot वीडियो अल्रेडी available है ऐसा नहीं है कि तुमको मैंने control and coordination पढ़ाया ही नहीं है आप लोग जाके पुराना one shot वीडियो देखो वो भी उतने अच्छे quality में जितना अच्छे quality में यह है लेकिन जब संग मेरा घला ठीक नहीं हो जाएगा मैं control and coordination चैप्टर नहीं लोगी क्योंकि वह चैप्टर के लिए बहुत energy च होते हैं can you recall boxes होते हैं always remember do you remember यह सारे boxes आपको CT की point of view से important होते हैं और कभी-कभी ऐसे boxes में ही आपको बोर्ड में one mark two mark के question पूछे जाते हैं अब जैसे इदर पर पहला question पूछा गया है what is evolution तो आपने 10 standard में पढ़ा था evolution मतलब क्या होता है जैसे जैसे new offspring पेदा होते तो उसमें genetic variation देखने को मिलते हैं और वो genetic variation को हम evolution बोलते हैं where was the first life formed ocean में सबसे पहला living cell देखने को मिला था why are many species of plants and animals getting extinct बहुत सारे plants and animals के species extinct क्यों होते जा रहें look क्यों होते जा रहें because of man-made activities because of artificial activities because of deforestation because of pollution water pollution air pollution etc etc Lamarck sir की theory क्या थी the Lamarck's theory of inheritance of acquired characters क्या थी कि giraffe का neck adaptation के वज़े से लंबा हुआ उसके genetic concept क्या था वो लैमार्क ने नहीं बताया ठीक है what is species जब evolution के वज़े से new species बनती है तो उसको species बोलते हैं species दो टाइप का होता है allopatric species और simpatrick species तो इसके बारे में हम इस chapter में last last में detail में पढ़ेंगे ठीक है अभी पहली चीज़ जो neat वाले बच्चे हैं जो neat वाले बच्चे हैं जो CT वाले बच्चे हैं उन बच्चों को यह चीज़े बहुत जादा important है आपको जैसे जैसे आप theory पढ़ोगे आपको यह सारे points मिलेंगे यह मैंने अपनी तरफ से आड़ करके नहीं दिया यह आपकी टेक्स बुक में हैं पर इसको पढ़ने के लिए आपको पूरा theory रीट करना पड़ेगा मैंने इदर पर आपको short bullet points बना के दिये हैं सबसे पहले यूनिवर्स कब originate हुआ था बिग बैंक theory के according 20 billion years ago कब originate हुआ था यह 20 billion years ago origin of earth कब हुआ यूनिवर्स बना 20 billion years अगो पहले और earth कब originate हुआ 4.5 billion years ago B मतलब billion Y मतलब year और A मतलब ago 4.5 billion years ago ठीक है अर्थ पे पहला living sign कब देखने को मिला कि हाँ यहाँ पे भी कोई living organism रह सकता है 4 billion years अगो पहले और और इचिन ऑफ और रेन और प्रोटीन का origination अर्थ पे कब देखने को मिला 3 billion years अगो पहले और फॉर्स्ट लिविंग सेल फॉर्स्ट लिविंग सेल हमको कब देखने को मिला 2 billion तो यह है आपके basic origination वाले points की कब क्या originate वा था इस वेरी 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 important ये सारे के सारे points बहुत important है CT point of view से need point of view से तो जब आप यह तिहरी पढ़ते हो तो इस थीरी में आपको यह बताया गया है कि जो तो वह बहुत सारे पड़ लिखे और फिलोसफिकल लोग जो है बड़े-बड़े सायंक्टिस्ट औा इच्रलिस्ट जो हैं उनको अभी वी इस चीज़ का confirmation नहीं है they are still in doubt enigma मतलब doubt में है कि अभी भी उनको confirm नहीं पता कि first living cell किदर से आया मुर्गी पहले आई कि अंडा पहले आया एटसेटरा एटसेटरा इसके अपर बहुत सारा controversial theory है अंडा बनाने के लिए जो नोटीन चाहिए रहता है वह मुर्गी से मिलता है इसलिए मुर्गी पहले आई या फिर अंडा पहले आए तो इसके अपना बहुत सारा controversy चालु है let's not go there तो बहुत सारे intellectuals बहुत सारे पड़े लिखे scientist वगेरा यह सब अभी भी इस चीज को find out कर रहे कि फर्स्ट लिविंग सेल कब originate हुआ था और इसी चीज को confirm करने के लिए बहुत सारी अलग अलग theories हमको दी गई जिसमें से पहली theory थी mythological theory theory of special creation इसमें क्या बोला गया यह सबसे पुरानी theory है और इसमें कोई scientific proof नहीं है इसमें supernatural power के बारे में बोला गया है कि मतलब कोई भगवान दिव्य शक्ति थी उन्होंने बोला तथास्तू और प्रित्वी बन गई आपको question क्या आता है name the four theories of protobiogenesis आपको सिर्फ इसका नाम बता होना चाहिए तो पहला नाम है theory of special creation जिसका कोई scientific proof नहीं था दूसरा theory कॉस्मोजाइक theory या theory और प्रमिया इस थीरी में क्या बोला गया है कि अर्थ पर लिविंग और्गानिजम बनाई नहीं है अर्थ में लिविंग और्गानिजम किसी दूसरे प्लाइनेट से आया है मतलब कि जो लिविंग और्गानिजम है यह अर्थ पर नहीं बनाए डिड नॉट अराइज अन प्लानेट यह किसी दूसरे प्लानेट से हमारे अर्थ पे आया है और इस थियरी को हम बोलते हैं पैंस पर्मिया थियरी और रिसेंटली नासा ने भी यह रिपोर्ट किया है कि हमको बैक्तेरिया के फॉसल्स वगरा देखने को मिले हैं मार्स पे मतलब मार्स जब मीटियोराइड आता है तो मार्स का एक छोटा सा तुकड़ा अंटाक्टिका में देखा गया और जब मार्स के तुकड़े को स्टड़ी कि तो उस मार्स के पथर के थोड़े से फमले इसका मतलब मार्स पर बैक्टेरिया है इसका मतलब मार्स पर लिविंग और्गानिजम रह सकते हैं तो अभी इसके वज़े से बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे सेलिब्रिटीज और लिविंग यह कि महां साइंट से वन हलवां इनहों ने क्या किया इन्हों拔र इनल उसके वीपनाव सब्सक्राइब होता हुड अब एंगरूं करते की रेसिपी दी हमको चुहे पकाने की नहीं चुहे पैदा करने की रेसिपी इन्होंने क्या किया था उब्जर्फ कि इन्होंने बहुत सारे गंदे कपड़े रखे थे यह गंदे कपड़े में स्वेट था स्वेट में आपका सॉल्ट रहता है और इन्होंने उसके साथ कुछ गेहु मिक्स कर दिये थे तो वो सॉल्ट के वज़े से मॉइस्चर एब्जॉब हुआ होगा जिसके वज़े से आपका गेहु गीला हो गया होगा जिसके वज़े से जो चुहे थे वो चुहे इस धेर में अट्राक्ट हो गए होंगे तो जब 21 दिन के बाद यह कपड़े का बं इस थे ध्यारी टोटली लॉजिकल थी ओर इसको रॉंग किसने प्रोव किया लूइस पास्चर ने इस थीएरी को हम और बायोजेनेसिस भी बोलते हैं और बायोजेनेसिस मतलब क्या होता है नॉन लिविंग और गानिजम की थीएरी इस घ्लियर एवरिबडी के नेक्स था टो लुञ जुऊ में पा cœur तो युज फास्चर ने इस त्यर्य कोहां कैसे प्रूब किया पहला इक्सपेरिमेंट था रूटी एक्सपेरिम में क्या बोल लगा दिया अगर आप ढग कर दोंगेशां और से कोई मकच часов अंदर जाएगा सिव만rib मुझे को कोई भी मच्छर या कोई भी कीडे मकोरे की côté aber believes में मधेखने को मिलते हैंoter होते चावल में देखने को मिलते हैं चोटे डाइट किलर के लेकिन अगर मैंने निकाल के इसकी उपर लगा दिया तो कपड़े में से तो आसानी से आपका गैस पास होता है ऑक्सिजन पास होता है स्मेल बाहर आती है क्योंकि कपड़े के अंदर चोटे-चोटे पोर्थ होते हैं तो जब मैंने धकन निकाल दिया और इसके ओपर सी मैंने हो रहे हैं इसका यह मतलब है कि उस मीट की खुश्बू के वज़े से मच्छर अट्रैक्ट हो रहे हैं तो यह तियरी रिजेक्ट हो गई थी लुइस पास्चर ने इसको कैसे डिसप्रूफ किया उन्होंने सब्रक्रेश में एक्स्परिमेंट किया स्वान नेक स्वान मतलब क्या होता है जैसे जैसे हंस की घरदन होती है सुप्सट मस्ट फ्ल petite को ए और इसको निट सब्लेकशिबल क्या होता था जान ना एक अच्छे से बॉयल क्या होता है voll हायड्रोजन नाइड्रोजन प्रोटीन अमीनोय इसकी सब। sil oggi उन्मने अच्छे से कि याद कि इसके पिन सो इसके अंदर कोई कोई गाल दाने जब दिखाइ दे रहां जैसे हुम पर निकाल दिया । मुझे इसके अंदर माइक्रोऔर्गानिजम्स की ग्रोध दिखाई दे रहे हैं इसका मतलब क्या जहां पर न्यूट्रियंट होगा उदर ही माइक्रोऔर्गानिजम्स ग्रोफ होंगे बिना न्यूट्रियंट के भेनर क्योंकि अगर से माइक्रोइइशम में यहां पर यहां पर तो 6riage अभर फीराइ थे सिखलें में थैरेलो रहेते हैं यह माइक्रोइशन सब्सक्राइब ट II LIVING और्गानिजम से ही बनके आता है रिप्रोडक्शन करके हमको नया और्गानिजम मिलता है लेकिन वह औरिजनल और्गानिजम किदर से आया वह अपने को अभी भी नहीं पता चला किंटी नोजोड़ोर्डत से था रिप्रोड और्गानिजम और्गानिजम किदर से अबर वह जो अल्डगानिजम है वह अपने को कीदर से नहीं पता चला नहीं पता चला दो खांटिनुमिटी ऑफ लाइव के सबारे में पता चला हमारा जो first living cell था वो अलग-अलग chemical reactions के वज़े से बना और यह theory हमको किस ने दी थी यह question आपके boards में भी आता है और CET में भी आता है JBS Haldane and Alexander Oparin यह दो अलग-अलग scientist ने मिलके हमको यह theory दी थी chemical theory of life यह chemical evolution of life कि chemicals के मदद से आपका first living cell बना देखो जब earth बना था ना तो earth was a cloud of hot gases मतलब starting में जब आपका earth बना था जिसको हम nebula बोलते हैं It was a cloud of hot gases अब जैसे जैसे यह gas cool होते गया वैसे वैसे इस gas का condensation होते गया condensation के वज़े से अलग-अलग galaxies अलग-अलग planets बनते गए ठीक है अलग-अलग galaxies बनते गया जिसमें से Milky Way एक galaxy है उस galaxy में earth अपना एक छोटा सा planet है मतलब अलग-अलग solar systems है और उस solar system में अपना अर्थ भी आता है और यह कब बना था अर्थ कब बना था 4.6 billion years अगो तो इदर पर आमने पढ़ा ना 4.5 billion तो इदर पर 4.6 ले लो it's one and the same thing ठीक है ओके तो स्टार्टिंग में यह जो अपना यूनिवर्स था जिसको हम क्या बोलते था है नेवियूला जब यह नेवियूला फटा तो इस मतलब जब यह नेवियूला फटा इसमें से जब गैसे पूल डाउन होना चालू हुए तो आपको अलग-अलग आत मॉस्फियर में और एकडम स्टार्टिंग में एकडम एकडम प्रिमिटिव घृट में मतलब डायन पर वह हेवी में गासे जो अप्र आपके भटकते रह गया और उसकी सीविङर्ट आपका जो oxygen है earth के starting atmosphere में oxygen कभी भी free form में available था ही नहीं ठीक है आपके ये बाकी सारे gases से आपके earth का atmosphere बना लेकिन अपने earth में कभी भी free oxygen था ही नहीं oxygen हमेशा combined form में था devoid मंझे lack या absence of free oxygen oxygen हमेशा combined form में present था मतलब या तो water के form में या तो co2 के form में पर ऐसा free oxygen हमको कभी देखने को मिलाई नहीं एकदम primitive earth में तो सबसे पहला chemical कौन सा बना यह आपका बोर्ट का question है जब आपका living cell बन रहा था तो सबसे पहला chemical कौन से बने सबसे पहले chemical बने ammonia water and methane कै से बने hydrogen carbon और nitrogen sulfur की मदद से सबसे स्टार्टिंग के तीन chemical कौन से थे ammonia water and methane यह अर्थ का पहले का atmosphere है देखो nitrogen hydrogen carbon dioxide की मदद से आपको क्या-क्या मिला methane, ammonia, carbon dioxide, water ठीक है उसके बाद धीरे-धीरे करके आपको ammonia मिला और आपको carbon dioxide मिला आपको water मिला इससे आपको मिलेगा amino acid इससे आपको मिलेगा glucose इससे आपको मिलेगा nitrogen basis और धीरे-धीरे करके जब ऐसे बहुत सारे amino acids देख साथ आते गए तो आपको मिलेगा protein फिर बहुत सारे ग्लूकोस मॉलिक्यूल जब एक साथ आते जाएंगे तो आपको मिलेगा पॉली साकराइट तो पहले आपका बना सिंपल और्गानिक मॉलिक्यूल यह सिंपल और्गानिक मॉलिक्यूल हजारों लाखों करोडों साल तक एक साथ रियाक्ट करते रहा यह सब किदर रियाक्ट हो अप्रजह से आपका वोल्कैनों फटता था और वोल्कैनों में कलता यह त्टम हो जाता था और छी से डिलग और व्हांट에 अपका व्हाटर हो फ्रेजनट है और यह जो पानि आपके स्टीटे डालते हो ना यह वह वेजिटेबल के जैसा था तो इसको हम बोलते थे होट डाइल्यूट सूप क्या बोलते थे इसको हम होट डाइल्यूट सूप मतलब की बड़ा आसा ओशन है ओशन को हम बोलते थे सूप और यह होट क्यों रहता था वोलकानिक इरप्शन के वज़े से वो प्रोटीन व्मॉलीकुल बनाने लगे गльुकोज ग्लुकोज एक साता स्वहर बनाने लगा नाइट्रोज Eating की बनाने लगा और अ Pot रोगानी suck स्ट्रक्चर बनने लगा तो पहले आपका बना Simple Organic Molecular City scientific poweredoni Yume Об underwater radiations की इंह smiles ऑल्डाइूट सूप का नाम किस ने दिया था हेल्डेन ने जिसको हम प्रिमिटिव ब्रॉथ बोलते हैं इसमें अभी भी ऑक्सीजन नहीं है ठीक है अभी भी देर इस नो ऑक्सीजन और धीरे-धीरे करके यही सिंपल मॉलेक्यूल से क्या बना आपका कॉंपलेक्स मॉलेक्यूल मतलब अमीनो ऐसेट से बनते गय नुक्लियोटाइड्स ग्लूकोस से बनता गया पॉली सैकराइड फैट एट्स एट्सेटर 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 ठीक है धीरे-धीरे करके एक सेल बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए रहता है चार बायो मॉलेक्यूल शुगर प्रोटीन पैट नुक्लिक असेड तो इध से डियाक्ट करते हैं तो नुक्लिक असेड बनता है मतलब आरेन और दी एन ए और यह खोड को रेप्लिकेट कर सकते तो बेसिकली आपको यह सारी चीजे मिल चुकी थी आप आपको बदस यह सारी चीजे को एक साथ लाना था तो उससे बना आपका फरस्ट सेल के जैसा स्ट जमाएट मतलब जैसे बनाते हैं उदको को थे लिजय साथ नाम को करवेशन और शीड्निure इसका प्रोटैंच नाम प्रोटैनो आप्को यूसार यूजी बनता है Oparin ने इसका नाम co-occurvates रखा, पर Sydney ने इसका नाम proteinoids रखा, दोनों में क्या difference था, what was the difference between protobions, मतलब co-occurvates and microspyr, इधर देखो, आपके co-occurvates और आपके microspyr में क्या difference था, co-occurvates and microspyr were non-living organisms, aggregates of lipids and proteinoids respectively, मतलब co-occurvates के पास lipids था, co-occurvates and microspyr were non-living aggregation of lipids and proteinoids, इनके पास lipids था, इनके पास proteinoids था, यह देखो, co-occurvates are colloidal aggregation of proteins and lipids, co-occurvates किससे बना है, प्रोटीन और lipids से बना है, और microspyr किससे बना है, सिर्फ प्रोटीन से बना है, जिसमें आपको water-loving substances देखने को मिलेंगे, वो hydrophilic complexes, आपको दोनों के भीच का difference पता होना चाहिए, ओपैरिन ने इसका नाम co-occurvates रखा, क्योंकि यह lipids और protein से बना था, Sydney ने इसका नाम microspyr रखा, क्योंकि यह सिर्फ protein और किससे बना था, hydrophilic substances, मतलब water-loving substances से बना था, पर था तो एक ही चीज ना, structure एक ही था, बस मैंने इसको अलग नाम दिया और आपने इसको अलग नाम दिया, इतना ही difference है, अब इसमें एक चीज क्या observe की गई कि आजू-बाजू से यह ocean में बनाया यह बड़े से समुंदर के अंदर बनाया तो अभी भी आजू-बाजू में बहुत सारे amino acids हैं बहुत सारे glucose बहुत सारा fat है तो जैसे जैसे यह करके यह extra amino acid, extra glucose, extra fat अपने अंदर लेते जाएगा वैसे वैसे इसकी size बढ़ते जाएगी जैसे जैसे इसकी size बढ़ते गई एक time के बाद यह फट गया और जब यह फटा तो इसने अपने जैसे बहुत सारे daughter cells बनाये और यही तो हमको sexual reproduction में देखने को मिलता है यही चीज हमको sexual reproduction में देखने को मिलती है तो इसको ही हमने first cell बोला when DNA और RNA system developed within protocell they look like bacteria और viruses यह देखो आपका जो nucleic acids था वो nucleic acids की मदद से आपको structure के अंदर DNA RNA भी देखने को मिल रहा है this is your lipid वाला membrane और इसी के बीच बीच में आपको protein chain भी देखने को मिल रही है अंदर amino acids भी है शुगर भी है सब कुछ है तो इस cell को हमने बोल दिया first living cell और एक चीज जो बहुत important है जो आपके board में आती है और आपके CT में भी आती है यह अल्रेडी PYQ में आ चुकी है 2022 यह 23 में आया था यह question कि अपना जो first living cell था वो कैसे टाइप का था first living cell was anaerobic मतलब oxygen तो था यह नहीं ना कि anaerobic मतलब क्या होता है ऐसा cell जो बिना oxygen के बनता है so there was no free oxygen first cell बिना oxygen के बना it was heterotrophic heterotrophic मतलब यह अपने environment से nutrients खा रहा था ना इसको आजू बाजू से surrounding से खाना मिलता था इसलिए heterotrophic खुझ से यह खाना नहीं बनाता था photosynthesis कर के इसको आजू बाजू के chemical से energy मिलती थी तो first living cell was anaerobic and heterotrophic and chemo heterotrophic मतलब chemicals से इसको energy मिलते थी so this is how your first cell was formed तो यह है अपने origin of life के अलग-अलग stages सबसे पहले early earth फिर inorganic chemicals इससे small organic chemicals मिले फिर complex organic molecules मिले फिर first living cell बना उस first living cell के अंदर DNA और RNA बना जिस पे आपको आपका first living cell मिला उरे और मिलर का experiment क्या बताता है हमको इस वन ओफ इंपोर्टेंट experiment यह experiment हमको Stanley Miller और उनके teacher Harald उरे ने दिया था इन्होंने सबसे पहला scientific proof हमको दिया about chemical evolution of theory of operin इन्होंने एक ऐसा apparatus बनाया जिसके अंदर इन्होंने primitive earth जैसा atmosphere बनाया था कि starting में अपना earth कैसा था वैसा ही condition इन्होंने यहां पे design किया था इन्होंने glass apparatus बनाया जिसका नाम इन्होंने दिया spark discharge apparatus इस apparatus का नाम क्या था spark discharge apparatus जैसे अपना primitive earth में ocean था वैसे इन्होंने इदर पर पानी लिया जैसे volcanic eruption के वज़े से पानी गरम रहता था वैसे इन्होंने इस पानी को गरम किया अब यह गरम पानी के जो vapors निकल रहे यह vapors आगी जाएंगे आगी जाके यह vapors को हम electric discharge यह देंगे spark देंगे तो इदर पे इन्होंने कौन सा spark यूज किया carbon spark यूज किया यह carbon spark क्या बता रहा था thunder lightning मतलब बिजली कड़कने के वज़े से जैसे lightning condition create होती थी वैसे condition हमने इदर पर artificial light देके provide की और इसकी अंदर ही हमने अलग अलग gases रखे थे क्योंकि जब अपना अर्थ बन रहा था तभी स्टार्टिंग में सबसे पहले gases कौन से बने थे methane water and ammonia तो हमने वही gases इस spark के अंदर रखे हमने इसको पानी का वेपर प्रोवाइट किया जैसे ओशन में मिलता था और जैसे जब बिजलिये कड़कती थी तो वैसे इधर पर डिस्चार्ज दिया अब यह गयास जब आगे पास होते थे तो इस गयास को वेपर में कण्वर्ट करने के लिए liquid form में convert करने के लिए हमने आसपास में अ aufgeIt लगाया था तो आपका ये जो गैस था ये गैस सिस लिकवीड फों में स्पाव्य अब ये li.com में jäब कनवा वा तो इसको कालेक्ट गैस कौनसे concentration में लिया था वो important है तो इस टू वन इस टू यह आपको नीट की बुक में दिया है आपकी बुक में ऐसा उल्टा पुल्टा दिया है पर आपको यह ऐसा concentration याद रखना है तो इन्हों ने इस ग्लास चेंबर में यह तीन गैसे रखे थे इस तीन गैस में यह देंसर लगा के रखा था अब इधर पर जो भी reaction हो कि आपका chemical जमा हुआ है वह chemical liquid form में convert हो जाएगा और इस liquid को collect करके हमको क्या पता चला कि सबसे पहले यह experiment बहुत दिन तक चलता रहा खुछ 18-19 दिन तक यह experiment चलता रहा और जब हमने उस chemical liquid को collect किया तो हमको क्या पता चला कि उसके अंदर simple organic acids बने थे जैसे urea amino acid lactic acid etc और इस experiments में सबसे ज़्यादा क्या प्रूब हुआ that simple molecule present in earth atmosphere combined to form organic building blocks of life याने कि जो ओपरिन और हेल्डेन ने प्रूब किया था कि भाई living organism chemicals से मिलके बना है उसी experiment को उरे और मिलर ने confirm किया और तीन amino acids कौन से मिले थे हमको सबसे पहले glycine alanine और aspartic acid यह question सिर्फ आपको नीट में पूछा जाता है CT और बोर्ट में नहीं पूछा जाता है is this clear everybody RNA hypothesis में क्या बोला गया है यह एक टाइप का स्ट्रक्चर जल्दी बनेगा तो पहले RNA बना होगा एक आरेने बना फिर दूसरा आरेने बना और इन दोनों के बीच में बॉंड बनके आपका DNA बना होगा तो साइंटिस्स लोगों का यह अर्जम्शन था कि पहले RNA बना फिर DNA बना पर बाद में उनको पता चला कि भाई DNA से ही अलग-अलग टाइप के आरेने बनते हैं जैसे MRN, RRN, TRN तो यह उनका एक hypothesis था कि पहले RNA बना होगा फिर DNA बना होगा पर यह चीज आके जाके गलत प्रूब हुई जब आपको DNA जेनेटिक माटेरियल के लिए अलग-अलग experiments किये गए इसी टाइम पे ना इसपेशल एंजाइम्स के बारे में भी बताया गया था नेचर में ऐसे स्पेशल प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं जिनको हम एंजाइम्स बोलते हैं यह एंजाइम्स केमिकल रियक्शन दिखाते हैं 1980 में Sydney Altman और Thomas Czech ने इन्होंने यह find out किया कि RNA भी एंजाइम जैसा काम करता है और उस RNA को नाम दिया गया और इस डिस्कवरी के लिए Altman और चेक को नोबल प्राइज मिला केमेस्ट्री में 1989 में यह आपका सीट इक्वेशन पूचा जा सकता है ठीक है इधर पे भी एक चीज बताई गया है RNA World Hypothesis यह hypothesis किसने प्रफोस की थी कि सबसे पहले आपका RNA बना होगा यह hypothesis दी कि कार्ल बूस फ्रैंकिस क्रिक और लेसली और गेल 1960 में मतलब राइबोजाइम बदने से पहले RNA का hypothesis आया और फिर राइबोजाइम की hypothesis मिली यह 1989 में मिली यह 1916 में दी गई थी तो इसके अकॉर्डिंग यह पता चला कि RNA सबसे पहले बना है उसके बाद DNA बना है बट यह theory आगे जाके disapprove हो ठीक है तो यह molecular basis of inheritance chapter में आपन ने पढ़ अल्रेडी कि DNA को genetic material क्यों बोलते क्योंकि उससे आपका RNA बता है so this is how your RNA world hypothesis was explained चलो जल्दी जल्दी MCQs cancer बताओ first question क्या क्या आएगा सबसे पुरानी theory कौन सी है origin of life की which is the oldest theory theory of special creation तथास्तु वाली theory which theory proposes that life did not originate on earth बट यह किसी दूसरे प्लानेट से आई है कौन सी theory में बताया गया है कौन कॉस्मोजोग theory दूसरे प्लानेट से आई है जिकें विच थेयरी वोस्ट डिसप्रूवड बाई Lewis pasture वो जो चुहे वाला थेयरी था वो Lewis pasture ने डिसप्रूव किया तो कौन सा था चुहे वाला थेयरी नौन लिविंग तिंग से लिविंग तिंग बना theory of a biogenesis या spontaneous creation इसको ही हम a biogenesis बोलते है a manje non living organism से living organism बनाना तो this was disapproved by Lewis pasture most accepted theory of origin of life सबसे जादा accepted theory कौन सी थी बच्चों Yes, theory of special creation, natural selection, cosmozoic सबसे जादा accepted theory थी ओपैरीन हिल्डेन की theory कौन सी theory थी थी इनकी chemical evolution वाली theory According to biochemical origin of life, मतलब ओपैरीन हिल्डेन, first life originated from non living material, No First life came into existence by combination of chemical components, constant chemical reaction, Yes पर बाती option भी देखो, first life originated in the form of microorganism, No Protobiont के form में first cell मिला था, first life originated in the form of meteoroids, No Meteoroids तो जब टकराते हैं पत्थर तो उसके वज़े से कुछ तुकडे जो गिरते हैं उनको Meteoroids बोलते हैं, तो only option number B is correct, इधर तक सबको समझा है, चलो आगे continue करते हैं तो अब देखते हैं, organic evolution वाले topic में क्या बताया है, अभी सबसे पहली बात तो आपको CT में question आता है, evolution यह word कहां से लिया गया है, तो evolution यह एक Latin term है, जिसमें E का मतलब होता है from और wall where का मतलब होता है role, मतलब दुनिया घूम के फिर से उसी जगा आती है, मतलब जब भी evolution होता है, तो जो बहुत साल पहले जो species होते थे, वह species हम को फिर से देखने को मिलते हैं, या उसमें कुछ modification होके new species हम को देखने को मिलत तो that is called as evolution, अब organic evolution की अगर हम बात करें तो यह process एक दिन में नहीं होता है, it is a gradual, मतलब यह धीरे-धीरे continuously सदियों तक होते रहता है, होते रहता है, होते रहता है, और यह irreversible process है, मतलब एक बार evolution हो गया, तो आप फिर से पीछे नहीं जा सकते, मैंने इधर पर क्या बोला, फिर से उधर ही आते हैं, वह एक ऐसे मतलब sarcastic वेता बोलने का, पर यहां पर evolution का मतलब क्या होता है, कि आप जो आपकी original structure है, जो original genetic structure है, उसमें ही कुछ modifications होके आपको new variety मिलती है, आसमान से new organisms नहीं टपकते, ठीक है, तो अभी जब हम organic evolution की बात करते हैं, तो Charles Darwin Sir का यहां पर बहुत important role आता है, Charles Darwin Sir ने हमें क्या बताया था, descent with modification, descent with modification मतलब क्या होता है, जब भी हमारी new PD आती है, जब भी हमारी next generation आती है, तो next generation में हमको हमेशा कुछ अलग characters दिखाई देते हैं, अब वो अलग characters useful भी हो सकते हैं, harmful भी हो सकते हैं, बट अलग characters होते हैं, याने variation तो confirm हो evolution या descent with modification, और ये चीज़े Charles Darwin Sir ने बहुत सारे observation करने के बाद हमको बताई थी, कि internal forces के वज़े से जब आप कोई character acquire करते हो, या फिर environment के वज़े से जब आप खुद को change करते हो, या जब कोई organ आप यूज करना बन कर देते हो, या यूज करना चालू कर देते हो, तो इसके व According to this theory, यहाँ पर हमको क्या बताया गया है, after several generations it gives rise to new species, मतलब organic evolution में एक जो theory हमको दी गई थी, कि आपका जो organism है, इस organism के अगर somatic cell में अगर हमको इचेंजिस कर देंगे, तो वो चेंजिस next generation में automatically transmit हो जाता है, ऐसा नहीं होता है, इस theory को disapprove किया था, जर्मनी के एक biologist August Weissman न यह question आपको CET में पूछा जाता है, इन्होंने एक experiment किया था चूहों के उपर, amputate करना मतलब cut करना, इन्होंने क्या किया, male rat लिया, female rat लिया, दोनों के tails को इन्होंने cut किया, और उसको continuously 21 generations तक इन्होंने reproduce कराया, मतलब हर बार यह चूहे की tail करते थे, उनको reproduction कराते थे, औ और इनको देखने को मिलता था कि जो बच्चा पैदा हो रहा है, उस बच्चे में tails आ रही है, now according to adaptation theory, अगर मैंने parents की tail cut कर दी है, तो बच्चे की भी tail cut हो जानी चाहिए, पर ऐसा actually में नहीं होता है, लैमार्क ने यही theory दी थी और इसलिए उनकी theory reject हो गई थी, क्योंकि यह तो वही बात हो गई, कि अगर मैंने इदर पर कोई tattoo बनाया, तो मेरा जो बच्चा होगा, उसको भी इदर पर tattoo रहेगा, पर यह theory acceptable नहीं है, क्योंकि आप जो tattoo बनाते हो, वो आपके somatic cell में होता है, और genetic information आपके somatic cell से आगे नहीं जाती है, आपके germ cell से आगे जाती है, या कि आपके जो variation होते हैं, वो somatic cells के variations आगे कभी नहीं जाते हैं, सिव आप जब germ cells में कोई variation करते हो, वही variations आके जाते हैं, और इस theory को हम बोलते है, theory of germ plasm, यह आपको one mark के लिए आ सकता है, कि theory of germ plasm किस ने दिया था, August Weissman ने, next आता है Darwinism, अभी Darwin अंकल ना, Darwin सर, बहुत ही ब साम दंदर नहीं था, इसलिए दुनिया गूमते रहते थे, इसा नहीं है, इनका शौक था, nature को explore करना, तो इन्होंने बहुत जादा ट्रावल किया है, इन्होंने ट्रावल करकर करके हमको ऐसी ऐसी theory दी है, जिनके कुछ logical sense of points बनते हैं, और कुछ चीज़े illogical है, तो Charles Darwin के पहले, बहुत सारी theories आई थी, जिसमें अपने को organic evolution पताया गया था, जैसे Lamarck की theory, Lamarck की theory acquired characteristics की, जिसको हमने remove कर दिया, Lamarck की theory ऐसी थी, कि कोई भी organism adaptation दिखाता है, और वही adaptation आगे next generation में पास होता है, पर इसके पीछे कोई common sense तो लगाओ, तो Lamarck की theory के पास कोई भी genetic proof नह natural selection, इन्होंने natural selection का concept हमको बहुत ज्यादा important और बहुत ज्यादा detail में समझाया है, Charles Darwin Sir naturalist traveler थे, इनको nature को observe करना बहुत पसंद था, इन्होंने पूरी दुनिया घुमी है, मतलब दुनिया में maximum parts इन्होंने cover किये है, इन्होंने अपनी journey चालू की 27 December 1831 को और खतम की October 1836 में और जिसकी मतद से इन्होंने एक book लिखी, the origin of species by natural selection, पर book लिखना खाने का काम नहीं होता है, इनका research 1836 में खतम हो गया था, पर book लिखने के लिए इनको देखो कितने साल लग गए, तो ये जब book लिख रहे थे, उस time पे भी इनको बहुत सारी ऐसी चीजे पता चली, जिसके जिए जिए लॉजिस्ट थे, जिए लॉजिस्ट मतलब जो अर्थ के बारे में स्टडी करते हैं, जो अर्थ क्रस्ट के बारे में स्टडी करते हैं, और सी लायल का क्या बोलना था, सी लायल का बोलना ये था, कि आज का जो प्रेजेंट सिनारियो है, यही सिनारियो पहले भ जिसके वज़े से आपको अच्जा मिलता है जिसके वज़े से निव यू देखने को मिलते हैं टारविन गैलपागोस ऐलेंड में उन्हों ने अलग अलग पैप के टॉ-टॉइस और बड्स को देखा और वहां पर उन्होंने देखा कि जैसे ही और गानीजम के रहने की रहे थे तभी आर माल्थस यह एक इकोनॉमिस्ट थे इनका भी काफी ज़्यादा हेल्प था चार्ल्स डार्विंसर को अपनी बुक पब्लिश करने में क्योंकि इनका क्या मानना था कि सबसे ज़्यादा रिप्रोड़क्शन करने की कपैसिटी यूमन के पास होती है और अपस में क्रॉसिंग ओबर करते हैं तो चार्ल्स डार्विंसर ने ऐसे अलग-अलग इकोलोजिस्ट जी ओलोजिस्ट ऐसे बहुत सारे लोगों की मदद लिए अपनी बुक पब्लिश करने के लिए और फाइनली फिर उन्होंने हमको बताया कि नाच्रल सेलेक्शन होता क्य और कैसे नेक्स जनरेशन में पास होते हैं ठीक है दार्विंसर के थियरी पांच बेसिक प्रिंसिपल्स की उपर बेस थी सबसे पहला था ओबर प्रोड़क्शन दूसरा वेरियेशन हैं हेरिडिटी तीसरा स्ट्रगल पर एक्सिस्टेंस चौथा सर्वाइवल ऑफ फिटेस पाच वाइवल स्पीशी ओवर प्रोड़क्शन की अगर मैं बात करूं समझो कि यह कोई ऑर्गानिसम में जो बहुत सारे अंडे देता हैं मतलब समझो एक साल में अगर मैं सालमन फिश की बात करूं उतना जादा nutrition नेचर में available नहीं है तो organisms के बीच में competition होता है और जो सबसे जादा strong species होता है जिसको nutrient मिलता है वो species survive करती है जिसको nutrient नहीं मिलता है वो species मर जाती है तो over production मतलब क्या होता है prodigality of nature मतलब इसमें organisms reproduction करके अपना population बढ़ाते हैं बट उसी टाइम पे natural resources का availability भी बहुत ज्यादा important है खाने को ही नहीं रहेगा तो बच्चे बढ़ेंगे कैसे तो इस ओवर प्रोड़क्शन के वज़े से आया struggle for existence इतने सारे बच्चे पैदा हुए अब उसमें से जिन बच्चों को खाना मिलेगा वही बच्चे आगे शर्वाइज करेंगे तो जो बच्चा सर्वाइज करेंगा वह आगे जीएगा तो दैट इस ट्रगल पर एक्सिस्टेंस और जो बच्चे एक्सिस्ट करेंगे मतलब सर्वाइबल ऑफ दफिटेस्ट की वज़े से उन्होंने एक्सिस्टेंस दिखाया अब उनके वज़े से हमको अर्गानिक वेरियेशन देखने को मिलता है मतलब देखो आपको नेचर में सबका एंब्रियो स्टे अनिमल्स का का अलग अलग बरुल है आलग येल का अलग रॉल ए व्याय काकई सब था में लेकिन नेचर में व्स्टे आप और सारे वज्टेंस काणिते ही अब ऑब अलग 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 अग जंटिक कबने अम और इस ब्वेरंसम को दिखाया देता है इनके स्ट्रक्चर में बोडी में, mode of nutrition में, इस सब को हम बोलते हैं, organic variation, और यह सब किस के वज़े से होता है, natural selection के वज़े से, natural selection, इसमें हमको क्या पताया है, एक बनटम, हाँ, according to Darwin, the principle by which useful organisms are preserved by nature, is called natural selection, एक single one marks के लिए अगर question आया, define natural selection, तो इसको मैं ऐसे define कर सकते है, natural selection मतलब क्या होता है, जब organism, nature में safe रहता है, खुद को adapt कर लेता है, उस प्रोसेस को, natural selection बोलते हैं, और H. Spencer ने, इस natural selection के method को ही क्या नाम दिया, survival of the fittest, natural selection के इदर पे हमको अलग-अलग examples बताये गए हैं, जैसे समझों, यहां पे बहुत तारे चुहें, अभी यहां पे जब आपका यहां पे black rock है, त black rat का population बच जाएगा, लेकिन white rat का population दीरे-दीरे करके खतम हो जाएगा, क्योंकि white rat easily दिख जाएंगे, जिसके वज़े से आगे जाके black rat का population dominant हो जाएगा, अगर यह natural selection की बात करें, तो natural selection के आगे जाके आपको बहुत सारे types बताये गए हैं, ठीक है, हां, नहीं ठीक है, तब ही देखेंगे, next आता है, origin of new species, तो देखो, जब organisms का खाने का structure, मतलब खाने का composition बदल जाता है, उनका food का quantity या variety बदल जाता है, तो उसके साब से उनके structure में भी changes होते हैं, जो fruit खाने वाले birds थे, जो seed खाने वाले birds थे, उनका चोंच का structure अलग रहेगा, जो insect खाने वाल यह सब एक common ancestor से आये हैं, लेकिन with period of time, मतलब 50 साल, 100 साल, जैसे जैसे time बढ़ता गया, जैसे जैसे food का resources बदलता गया, वैसे वैसे इन्होंने अपने structure में changes दिखा हैं, जिसके वज़े से हमको adaptation देखने को मिला, Darwin सर के evidences क्या थे, मतलब Darwin सर ने तीन experiment करके हमको prove किया, कि natural collection कैसे होता है, तीन example में से पहला example क्या था, किदर गया first example, यह second example है, यह third example है, evidence of long neck giraffe, giraffe वाला example, Darwin सर ने भी लेमार्प के जैसा ही हमको उल्टा पुल्टा कुछ भी theory दिया था, कि पहले जिराफ की गरदन छोटी थी, दीरे-दीरे करके deforestation होते गया, छोटे-छोटे जाड काट दिये गए, बड़े-बड़े जाड बचे, तो जिराफ को अपनी गरदन ऊपर करनी पड़ वाइट कलर मौत, मौत मतलब क्या होता है, एक टाइप का इंसेक्ट, तो देखो, जब इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन चल रहा था, इधर पर दिया है, यहां पर समझाती हूं, यह मौत वाला एक्स्परिमेंट इधर दिया है, इसको इंडस्ट्रियल मेलानिजम बोलते है जब आपका बिफोर इंडस्ट्रियल अईजेशन, जब इंडस्ट्रिव में ते तो आपके आजुबाजू का वातावरन इकदम शु糧 दोता था, तो बिफोर इंडस्ट्रियल अईजेशन आपको एंविधरमेंट ऐसा देखने को मिलता था, मतलब उस टाइम पर आपके ज लाइकन के साथ छुप जाता था जैसे अपने सोलजर्स आपने सोलजर्स का जो यूनिफॉर्म है वो ग्रीन और ग्रे कलर का है ऐसा क्यों मतलब लीफ कलर और मिट्टी कलर का है क्योंकि जब बॉडर पर अटाक होता है तो अपने कंट्री में बहुत जादा हर्याली है बर्फ के साथ छुप जाए और पहचान में ना है जैसे रंग बदलू गिरगिट अपना रंग क्यों बदलती है ताकि वो दिखाई ना दे तो वैसे ही वाइट कलर के जो इंसेक्ट है इनका नाम था नाम क्या था बिस्टन बेटेलियूरिया यह वाइट वाले इंसेक्ट असानी से लाइक्एंस के ऊपर चूप जाते थे विफफोर इंडस्ट्री आदीचैशन और बड़े बड़े ब्रट्स को वा ब्लाइक शियूरिध आता था ने कृह और ना मतल quién Station का कभी कभी दिन आता है अच्छे दिन आते है तो जब इंडस्ट्रीलाइशन प्रोसेस के वज़े से पल्यूशन होने लगा और पल्यूशन के वज़े से आजु बाजु का वातावरण आजु बाजु के ट्रीज वगेरा सब काले होने लगे तो उसके वज़े से आपका काला इंसेक्ट चुपने लगा और वाइट इंसेक्ट आसानी से शिकार में आने लगा तो व यह देखो नाचरल सेलेक्शन के अदलग-अलग मेथड़्स होते हैं बोर्ड एक्जाम में आपको यह क्वेश्चन 3 मार्क्स के लिए आ सकता है इसलिए मैं बीच-बीच में से बता रही हूँ आप बोलोगे मैं बीच-बीच में से क्यूं बता रही हूँ क्योंकि तीनों टॉपिक एक दूसरे से connected है Natural selection concept Charles Darwin ने दिया था Natural selection में industrial melanism बोला तो white insect और black insect का आप example दे सकते हो इसमें इनका नाम याद रखना बहुत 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 important है कभी कभी आपको सिभ नाम पूछा जाता है कि white insect का नाम क्या था और black insect का नाम क्या था ब्लैक इंसेक्ट में कार्बन, मतलब कालद हुआ कार्बन के वज़े से होता है तो ब्लैक इंसेक्ट का नाम कार्बोन एरिया था, ठीक है? तो ये नाम बहुत-बहुत-बहुत important है तो industrial melanism बोला, मतलब industry के दुएं के वज़े से कौनसे organism बच गए कौन से organisms nature में select हुए ये एक example हो गया दूसरा natural selection के अलग-अलग types होते हैं तो natural selection के तीन types होते हैं पहला है stabilization reaction दूसरा है directional selection और तीसरा है disruptive selection stabilization reaction में क्या होता है इसमें आपका जो intermediate species है ये species survive करता है और बाकी के जो recessive या dominant species है वो मर जाते हैं यह देखो इधर पर आपका जो intermediate species है वो survive करेगा और जो dominant या recessive species है वो मर जाएंगे तो इधर पर आप example किसका देख सकते हूं जैसे की समझो चोटे मूँ वाला बर्ड और बड़े मूँ वाला बर्ड दोनों भी survive ने करेंगे यहां पर सिफ मीडियम मूँ वाले बर्ड survive करेंगे तो दूसरा एक्जामपल आता है directional selection directional selection में क्या होता है हर एक टाइप में सेकेंड पॉइंट बहुत important है इसका सेकेंड पॉइंट इसका और दूसरा सीनो टाइप दिलिट हो जाता है देखो इधर पर आपका या तो रिसेसिव स्पीशिस सिलेक्ट होगा या तो dominant स्पीशिस सिलेक्ट होगा इसमें intermediate स्पीशिस सिलेक्ट नहीं होता है इसमें कोई एक ही स्पीशिस सिलेक्ट होता है या तो dominant या तो रिसेसिव इस कि मच्छर और कीट नाशक है पेस्टी साइड है जिससे जादा इंसेक्ट नहीं होते हैं पर समझो यह जो मस्कीटों इसके उपर इस डीडीटी का कुछ असर नहीं होता है तो अगर मैं डीडीटी स्प्रे करूंगी तो उसके वज़े से ब्लू वाले मस्कीटों उमर होता है और क्या एक्जांप्लफल है नेक्स्ट आता है selective selection इसमें क्या होता है इसमें आपके दोनों एक्स्ट्रीम औरगानिजम सेलेक्ट होते हैं इसमें intermediate species बिलकुल भी स्थुने क्यों होता है इसमें dominant species भी सिलेक्ट होता है ति इंटर मेडिईर की इधर पे देखो Small beak वाला bird select हो जाएगा Large beak वाला bird select हो जाएगा पर medium beak वाला bird select नहीं होगा क्योंकि छोटे-छोटे seeds को आप छोटे beak से खा सकते हो बड़े-बड़े seeds को आप बड़े beak से खा सकते हो पर अगर आपका beak normal size का है मतलब medium size का है तो अगर आप चोटा दाना उठाने जाओगे तो वो गिर जाएगा और बड़ा दाना आपके मुँ में जाएगा ने तो एफ्रिका में यह हमको देखने को मिलता है कि यहां पर आपको या तो small size वाले birds देखने को मिलते हैं जिनका वाला जो अभी हमने देखा वही चीज है तो मैंने नाचरल सिलेक्शन के तीनों टाइप आपको बता दिये तो यह नाचरल सिलेक्शन वाला टॉपिक तो उसका जैणेटिक कैरेक्शन से क्या लेना दे ले वह उन्होंने एक्स्प्लेइन नहीं किया चैसल दिड़न और प्सक्राइब करता है तो चार्विंस पर नहीं हमको सभाईवल ऑफ दा पेक्शन नहीं बताइब नहीं बताए व्याणाने यह नहीं बताया कि जो चार्ल्स डार्विन सर के अकॉर्डिंग, टाइम के साथ-साथ और्गानिजम्स खुद के अंदर अडाप्टेशन दिखाते हैं, बट इसके पीछे कुछ लॉजिक होना चाहिए, जैसे कि जैनेटिक क्यारेक्टर्स चेंज हो रहे हैं, डार्विन सर ये भी नहीं बता पाए क कि हमको star ayyl herbenald RE patrons कैसे देखने को मिलते हैं या neutral flowers कैसे देखने को मिलते हैं मतलब जिनके पास मेल और फीमेल डर्विन यह कि दर से आता है इंटनेटर्विलेट्स पिशीぎ कि धर से आती है यय भी नहीं बताया चाल्स डार्विन संनने सो अनके बहुत सारे due tome पुलते हैं इसको रात रानी वाला प्लांट बोलते हैं इस प्लांट को श्टडी करके इन्होंने क्या बताया कि कभी कभी आपके organisms में अचानक से genetic changes हो जाते हैं उस अचानक से the sudden change in the genetic structure the sudden variations are called mutations or discontinuous variations तो योगो डिब्रीज को क्या बोलना था कि mutations के वज़े से ही next generation में वो character transfer होता है पर इनसे गलती क्या हो गई? mutation तो कभी कभी होता है, crossing over हमेशा होता है, sexual reproduction में chromosomes अपनी information exchange करते हैं, उसको crossing over बोलते हैं crossing over के वज़े से आपको new characters मिलते हैं, mutation कभी तो गलती से होता है, तो हम सिफ mutation के उपर depend कर सकते हैं क्या new characters के लिए नहीं इसलिए यूगो डिब्रीज की theory भी reject हो गई, क्योंकि इनकी theory सिफ mutation के concept पे थी तो यूगो डिब्रीज की theory का main feature क्या था, कि mutation जब होता है तो यह बहुत large होता है, पर यह अचानक से होता है इसकी कुछ guarantee नहीं कब होगा कब नहीं होगा, यह mutations next generation में भी transfer होते हैं, mutations के वज़े से आपको नया evolution देखने को मिलता है, पर यह mutation अच्छा होगा कि बुरा होगा इसके बारे में नहीं बता सकते हैं, यह useful भी हो सकता है, harmful भी हो सकता है ठीक है, और यह mutations के वज़े से हमको new species मिलती है और ऐसा भी हो सकता है कि harmful mutations के वज़े से आपको आगे-आगे harmful genes देखने को मिले या फिर harmful genes मर जाए और healthy genes आगे पास आनो यूगोडिवरीज के objections क्या आते हैं कि यह mutations अचानक से होते हैं और यह किसके वज़े से होते हैं chromosomal abnormalities के वज़े से जिसके वज़े से actually हमको सिफ थोड़ा-थोड़ा changes देखने को मिलता है rate of mutation is very slow as compared to evolution और chromosomal aberrations भी हमेशा होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है और यह काफी साथा unstable होते हैं इसलिए यूगोडिवरीज के थियरी भी reject हो गई थी according to Darwin variations are small and directional and whereas mutations are large and sudden यह दोनों के बीच का difference बताया Darwin के थियरी और यूगोडिवरीज के थियरी Darwin ने क्या बोला था कि variation थोड़े थोड़े characters में होता है और यूगोडिवरीज के बोला था कि आपको एक साथ बहुत सारा variation देखने को मिलता है Darwin सन्ने क्या बोला था कि variation एक दिन में नहीं होता है 50 साल 100 साल लाखों साल लगते हैं variation होने के लिए यूगोडिवरीज ने क्या बोला था कि अगर mutation किया तो variation फटाक से हो सकता है एक single step mutation जब होता है तो उसको हम बोलते है saltation यह definition भी आ सकता है यह CET में भी पूछा जा सकता है ठीक है आगे बढ़ते modern synthetic theory of evolution अभी पूराना theory पढ़ पढ़ के सब लोग बोर हो गए थे क्योंकि सब लोग कि यहीं बोलते थे कि adaptation करो तो survive करोगे adaptation करो तो survive करोगे adaptation करो तो survive करोगे पर कोई भी उसके पीज़े का scientific logic नहीं समझा पा रहा था तो और मतलब modern synthetic theory में हमने नए नए scientist लोगों की बात सुनी जैसे फिशर, हेल्डेन, डॉबजेंस की हक्सली, मेयर, सिम्सन, स्टेबिन्स, मेंडल, टी-एच, मॉर्गन होगेरा और इन्होंने हमको new theory the evolution की क्योंकि इन्होंने सब adaptation के बारे में नहीं पढ़ाई कि इन्होंने genetic पढ़ाई किया environment का उसमें क्या रोल होता है उसको find out किया organism का structure समझा geographical region का क्या role play होता है वो समझा उसके fossil fuels के बारे में study की और फिर हमको बताया कि यह सारे organic evolution कैसे होता है और इन लोगों इन लोगों ने मिलके हमको जो theory दी स्टेबिन्स ने उस theory को अपने book में लिखा और उन्होंने हमको 5 key factors दिये gene mutation, mutation in chromosome structure and number, genetic recombination natural selection and reproductive isolation यह 5 key factors को हमने आगे जाके तीन category में divide किया हमने पहला category बनाया genetic variation इसमें सब chromosome का आ जाएगा दूसरा category हमने बनाया natural selection और तीसरा category बनाया हमने isolation तो modern synthetic theory में को क्या क्या पढ़ने मिलता है सबसे पहला Mendelian population Mendelian population मतलब क्या होता है same species के organism जब एक ही जगे पे रहते हैं और जब वो sexual reproduction करते हैं तो उस population को हम बोलते हैं Mendelian population और आपके घर में जितने लोग रहते हैं सब का total gene count करो तो उसको बोलेंगे gene pool और gene pool के वज़े से हमको gene frequency के बारे में पता चलता है gene frequency मतलब क्या होता है समझो आपके गार्डन में आपने वटाने के flowers उगाय है वटाने का plant उगाया है और उसमें आपको वटाने के flowers देखने को मिल रहे हैं तो सम्झो आपके garden में आपको 7 purple flowers देखने को मिल रहे हैं तो अगर मैंने बोला कि purple flower की frequency क्या है तो आप कैसे find out करोगे total आपके पास 9 flowers है उसमें से 7 flower purple color के 7 upon 9 तो आपको ratio कितना मिलेगा 0.78 इसको बोलते है gene frequency आप genetic level पे जब find out करते हो तो उसको genetic frequency बोलते है यहां पर मैं से color के level पे find out कर रहे है तो इसको phenotypic frequency बोलते है अभी अगर समझो मैंने आपको पूछा कि dominant वाले genes का frequency कितना है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 homozygous dominant तो 6 upon 9 मतलब 0.67 यह gene frequency मिलेगा तो genetic frequency मतलब क्या होता है कोई एक character आपके population में कितनी बार repeat हो रहा है उसके counting को बोलते हैं genetic frequency अब यह genetic frequency वगेरा अलग-अलग reasons के according change हो सकती है पहला reason है genetic variation genetic variation मतलब new variations यह new species जो हमको देखने को मिलते हैं यह next generation में कैसे pass होते हैं तो उसके लिए पहला point क्या है gene mutation अगर अचानक से आपके DNA में एक single point mutation हुआ single gene change हो गया तो उसको बोलते है point mutation इधर देखो यहाँ पे आपको nitrogen basis change होते वे दिखाई देगे मतलब समझो आपके phone का password है 100 और आपने इसको change कर दिया 001 तो लोग खुलेगा क्या नहीं खुलेगा वैसे अगर मैं एक single gene भी change करती हूँ तो उसके बज़े से मुझे जो protein चाहिए था वो protein नहीं मिलेगा इसको बोलते है genetic mutation इसको बोलते है से तो इसको बोलते हैं इसको बोज़े से जीन फ्रिक्वेंसी हो जाती है जैसे समझो इधर पे पहले 8 इंसेक्ट रहते थे लेकिन ये वाला इंसेक्ट दूसरी जगह चला गया तो इधर पे पहले 8 इंसेक्ट थे इसमें से एक माइनस हो गया तो इसका जीन फ्रिक्वेंसी हो गया अपनी मर्जी से जब organism अपने रहने की जगा चेंज कर लेते हैं उसको बोलते हैं gene flow और genetic drift में क्या होता है इसमें अपनी मर्जी से कुछ नहीं होता है इसमें natural disaster के वज़े से मतलब earthquake के वज़े से tsunami के वज़े से flood के वज़े से जंगल में आग लगने के वज़े से अचानक से अगर कोई एक स्पीशीज गायब हो जाता है तो उस particular phenomenon को बोलते हैं genetic drift देखो जंगल में आग लगी तो यलो कलर के बटरफ्लाइज गायब हो गए और genetic drift जादा करके किदर देखने को मिलता है small population में क्योंकि एक simple example देते हूँ समझो आप किसी hostel में रहते हो अगर आपके hostel मे से 5 बच्चे रहते हैं तो आपका जब भी meeting होगा तो बराबर से पता चलेगा कि 5 बच्चे में से एक बच्चा गायब है तो वह जल्दी पता चल जाता है अगर large population रहेगा 50 बच्चे रहते और आपने meeting रखी है अगर उस 50 बच्चे में से कोई एक बच्चा नहीं भी आया तो इतना भीड रहता है तो जल्दी पता नहीं चलता है कि कोई species गायब हुआ है तो जब हम नेचर की बात करते हैं नेचर में अगर small population है और उस small population में अगर एक भी species गायब होगे तो फटाक से पता चलता है तो genetic drift जादा करके smaller population में देखने को मिलता है वापिस बोलती नेचरल डिजास्टर के वज़े से होता है और genetic drift small population में जल्दी देखने को मिलता है genetic drift के भी आगे दो टाइपस देखने को मिलते हैं एक बॉटल में एक इफेक्ट और एक फाउंडर इफेक्ट यह देखो वह भी बता देती हो साथ-साथ में एक टॉपिक करते जाएंगे त कि इदर गया genetic drift एक है इधर ही तो था हाँ यह देखो आगे जब आप पड़ोगे genetic drift तो इसमें आपको आगे और दो इक्जाम्पल देखने को मिलेंगे एक है फाउंडर इफेक्ट और एक है बॉटलनेक इफेक्ट फाउंडर इफेक्ट क्या होता है और बॉटलनेक इफेक्ट क्या होता है उसके बारे में मैं आपको समझाती हूँ founder effect में क्या होता है इसमें जब organisms migration दिखाते हैं तो migration के वज़े से समझो कि इसमें से कुछ group of organisms migrate हो गए अब उसमें से जो organism dominant रहेगा सिर्फ उसका ही population ज़्यादा देखने को मिलेगा और वही organism को हम founder species बोलते हैं So this is known as founder effect migration के वज़े से कोई एक species dominant हो जाती है बॉटलनेक इफेक्ट में क्या होता है बॉटलनेक इफेक्ट में genetic disaster के वज़े से earthquake के वज़े से आपके population में अचानक से changes हो गए बट इस population में आपको दोनों species का quantity almost same दिखाई देता है तो this is bottle neck effect bottle neck effect क्यों नाम दिया है इसको क्योंकि ये natural disaster के वज़े से हुआ है इसको founder effect नाम क्यों दिया है क्योंकि ये migration के वज़े से हुआ है बस इतना ही difference है देखो what is founder effect the original rifted population becomes founder and the effect is called as founder effect और ये जादा करके कब होता है जब organisms new geographical area में shift होते है याने migration करते bottle neck effect कब देखने को मिलता है natural disaster के time पे तो founder effect is same like gene flow पर ये genetic drift के अनदर आता है और bottle neck effect ये आपका natural disaster के वज़े से होता है बस दोनों में यह difference है bottle neck effect कब होता है migration के वज़े से जब पर लेक एफिक्ट होता है natural disaster के वज़े से और founder effect कब होता है migration के वज़े से सिर्फ यह difference आपको याद रखना है बस और कुछ नहीं याद रखना है ठीक है पीछे जाते हैं वापिस जिदर पे थे हाँ फिर next क्या आता है अपना chromosomal aberration aberration मतलब क्या होता है changes abnormal changes तो अगर अपने chromosome में कोई भी abnormal change हुआ जैसे समझो कोई एक जीन डिलीट हो गई या एक जीन डुपलिकेट हो गई या एक जीन उल्टा हो गई उसका सीक्वेंस बदल गया 001 से 100 कर दिया या कोई जीन शिप्ट हो गई तो इसके वज़े से आपको जो changes देखने को मिलते हैं उन changes को हम बोलते हैं और इन में से यह कोई भी changes अच्छे नहीं होते मतलब अच्छे भी हो सकते नहीं भी हो सकते बट इस टेंपररी एन इस रिस्की ओके नेक्स्ट अहां लास्ट टू लास्ट येल इसमें से यह वाला एक mcq पूछा गया था कि यह कौन से टाइप का क्रोमोजूमल एबरेशन है ओके नैच्रल सिलेक्शन की बारे में हमने अभी अभी डीटेल में पढ़ा दार्विन सर ने जो नैच्रल सिलेक्शन की थियरी दी थी ठीक है नेक्स आता है आइसोलेशन आइसोलेशन क्या होता है जब आपको सेम स्पी जोड़ेशन आइसोलेशन जोग्रोफिकल आइसोलेशन में क्या होता है और गैनिजम के बीच में रिवर ओशन माउंटन गलेशियर कुछ आ जाता है जिसके वज़े से इन दोनों की जोड़ी तूट जाती है यह बोलता है तुम अगर तुम उसे प्यार करते हो तो तुम सा अगरानोंगर यो प्यारा पनाना चाहिए या फिर मैं इधर अपना नया पार्टनर टूंड लो इतना मेनद कौन करेगा अब यह और इदार पर नया पार्टनर जूंड़ेगे तो इस तरीके से इंको नया वह राइटीय मिल जाएगा तो हमने क्या क्या सिव और्गानिसम्स को दो अलग अलग जोग्रफिकल एरिया में लेके चले गए और अपने को न्यू स्पीशीज मिल गया दूसरा तरीका होता है रिप्रोड़क्टिव आइसोलेशन रिप्रोड़क्टिव आइसोलेशन दो टाइप का होता है प्री मेटिंग और पोस्ट यह बोलता है तुम मुझसे प्यार करते तो तुम पानी में आ जाओ यह बोलता है तुम बहार आओ दोनों में से कोई कॉम्प्रोमाइस करने को रेडी नहीं है तो यह बोलता है हुड यह बोलता है तू भी हुड यह जाकि अपना इदर नया पार्टनर धूंडेगा यह जा इसमें गैनोशेयम रड़ी तो इसको बोलेंगे प्रोटोगाई और अगर अग्रोशेयम रड़ी रहता तो अग्रम् सपीजन नहीं आएंगा तो यह दूसरे प्लावर के साथ पॉलिनेशन करके नियू प्लाइन लेकिन इसमें एक दूसरे को behavior अच्छा नहीं लगता है मतलब समझों यह गाउं का लड़का है और यह शेहर की छोरी शेहर की लड़की बोलती है कैसा गाउटी इंसान है भटे वे गले से सुवे सुवे गाना गा रहा है शी बबा मुझे नहीं पसंदिया लड़का ऐसा की ब बिचारे लोगों का स्पीशीज भी सेम है सब कुछ सेम है लेकिन इनका reproductive organs मैच नहीं करता है जिसके वज़े से दे आर नौट एबल टू रिप्रड़क्शन पोस्ट में क्या होता है इसमें सब कुछ सेम है लेकिन या तो इनका गैमेट मरा हुआ रहता है या तो समझों गै प्रोडक्शन आगे शाके नहीं कर पाएगा और अपना population नहीं बढ़ा पाएगा चलू भाई इसका आंसर दो तब तक मैं सब पानी पिलू है यह सबसे पहले अपने प्रिमिटिव एक्मॉस्पेर में सबसे स्टार्टिंग में कौन से गैसे हमको देखने को मिले थे तीनों अल अफिणि नेक्स्ट क्वेसं क्या हएगा अपने एट्मॉस्पेर में से सबसे पहले कौन सा गैस अप्सिंट था प्रिमिटिव एक्मॉस्पेर में से कौन सा गैस अप्सिंट था यह जल्दी जल्दी बोलो oxygen नेक्स्ट, what changes took place when the temperature of the earth got reduced, आपके earth का temperature जब थंडा हुआ, तो क्या-क्या changes हुए, gases का condensation हुआ, heavy elements एर्थ के center में चले गए, light elements atmosphere में रह गए, यह तीनों changes हुए, तो all of these, river, lake और ocean कैसे form हुआ, बताओ, अर्थ का temperature थंडा हुआ, जिसके वज़े से condensation हुआ, जिसके वज़े से water जमा हो गया, so all of these, next, polymerization of amino acids के वज़े से क्या बनता है, amino acids एक साथ आके क्या देते हैं, protein chain, next question आता है, mechanism of organic evolution, अभी ये सेम चीज है, इसमें वापिस से mutation, gene flow, genetic drift, natural selection सब बताया गया है, मैं वापिस repeat नहीं करने वाली हूँ, ये सब कुछ सेम चीज है, ये देखो, हर जगा लिखा है, explained earlier, explained earlier, explained earlier, सब जगा दिया है, सब कुछ हम पहले पढ़ चुके, ये bottle neck और founder effect मैंने आपको बता दिया, natural selection भी हमने देख लिया, isolation भी हमने देख लिया, it is explained earlier, speciation मतलब क्या होता है, new species जब form होती है, ये topic अभी आगे आने वाला है, तब मैं बताऊंगी, ठीक है, मतलब isolation के वाचे से new species कैसी बनती है, दो type का speciation होता है, sympatric speciation और allopatric speciation, चलो बता देती हूँ, नहीं आगे बताऊंगी, रुख जाओ, speciation मैं अभी बताऊंगी, बहुत simple है, इसलिए आगे बता दूँगी, सबसे पहली बाद यह जो formula है, इस formula के उपर के basis question, CT में आपको नहीं पूछे जाते, बोर्ड में आपको नहीं पूछे जाते, सिव नीट वाले बच्चों को आते हैं इसके question, hardy vein bug principle में क्या बोला गया था, कि किसी भी population में, जब तक organisms same amount में बढ़ते रहेंगे, तब तक आपको gene frequency में changes नहीं देखने को मिलेगी, जैसे simple example लेती हूँ, समझो ये कोई population है, यहाँ पे 100 लोग रहते हैं, इसमें से, इसमें से, brown आख वाले लोग जो हैं, उनका population 40 है, black आख वाले जो लोग हैं, उनका population 40 है, और blue eyes वाले लोग का population 20 है, अब समझो आपको बोला है, कि blue eyes का genetic frequency बताओ, अलिल frequency, तो blue eyes वाले 20 लोग है, और total population कितना है, 100, तो इसका frequency क्या है, 2 upon 10, मतलब 1 upon 5, मतलब 0.2, बराबर, ओके, अब समझो ये population बढ़ गया, पात साल के बाद इधर पे 200 लोग हो गय, exact amount बढ़ा, exact amount डबल हुआ, तो अब अंदर क्या changes होंगे, जो आपके brown eyes वाले थे, वो 80 हो गया, black eyes वाले जो थे, वो भी 80 हो गया, और blue eyes वाले जो थे, वो 40 हो गया, अब आपको फिर से बोला कि blue eyes का frequency बताओ, तो 40 upon 200, क्योंकि total population 200 है, तो आंसर क्या आएगा, 00 cut, 4, 1, 4, 4, 5, 20 is equal to 0.2, तो अगर आपको ऐसा constant equation देखने को मिलता है, तो इसको बोलते है, hardy veinberg equilibrium, याने कि आपका जो environment है, उस environment में आपके organisms, generation to generation, constant है, इसको बोलते है, hardy veinberg equilibrium, और यह सिर्फ हमको sexual reproducing organisms में ही देखने को मिलता है, बट यह एक ideal condition है, real life में ऐसा नहीं होता है, ठीक है, तो hardy veinberg equilibrium क्या होता है, मैंने आपको बता दिया, इसका formula आपको याद करना है, दो formula दिया गया है, P plus Q equals to 1, P मतलब क्या होता है, dominant species, Q मतलब क्या होता है, recessive species, और इसका ही, आप इसको ऐसे भी represent कर सकते हो, geometric way में, A plus B the whole square, तो this is P square मतलब dominant allele, Q square मतलब recessive allele, और PQ मतलब आपका hybrid allele, ठीक है, बस यह दो formula आपको learn करने हैं, that is, ओके, adaptive radiation क्या होता है, Charles Darwin Sir, जब Gallup Egos Island में घूम रहे थे, ठीक है, तो उन्होंने क्या observe किया, कि यहाँ पे जो birds है, यह birds अपने, जो main land वाले birds है, वो island वाले birds से अलग थे, क्योंकि main land में बहुत सारा खाने का resources था, तो उधर पे birds कुछ भी खा सकते थे, पर island में कुछ specific resources ही रहते हैं, जिसके वज़े से उनको अपने beak का structure चेंज करना पड़ा, तो इसको हम बोलते है, adaptive radiation, मतलब यह अपने खाने के हिसाब से, इनके beak में अलग-अलग changes होते गई है, यह देखो, इनकी चोंच की size बदलती ग जाते हैं, तो marsupial का example, Australian kangaroo या Australian rat का place ठीक है, चलो next question, colloidal aggregate of protein and lipids, lipids जाया मतलब co-occurvate, अगर सिर्फ protein रहता, तो हम उसको बोलते हैं, Microspear, ठीक है, यह किस ने दिया था हमको नाम, Heldan ने दिया था, Sydney, next, the first primitive cell was, सबसे पहला cell कैसा था, anaerobic था, क्योंकि chemical खाता था, heterotropic और chemo heterotropic, दोनों था, तो answer क्या आएगा, all of these, उरे मिलर एक्सपरिमेंट में, lightening effect को हमने कैसे कॉपी किया था, electric discharge spark की mechanism से, बराबर, तो इसका answer आएगा, B, Altman और Czech, इन दोनों को nobel prize मिला था, chemistry की field में, क्यों, क्योंकि उन्होंने ribosomes, ribosynes की बारे में बताया था, कुछ 1989 में, if I'm not wrong, ठीक है, so option number A is the right answer, Latin word evolution को मतलब क्या होता है, the act of unrolling या unfolding, ओके, अभी जब आप यह पढ़ोगे, तो आपको इसका answer automatically पता चल जाएगा, Evidences of Organic Evolution, Organic Evolution का evidence कैसे पता चला, fossil fuels की study करके, comparison करके, और उनके embryo का structure पढ़के, paleontology मतलब क्या होता है, the study of fossil fuels is called as paleontology, fossil fuels की study करके, अपने को direct proof मिलता है, कि यह organism कब थे, कहां से आया, कैसे आया, यह earth के कौन सी layer से पाए गया है, ठीक है, तो fossil fuels अलग-अलग type के होते हैं, पहला आता actual remains, मतलब समझो, आपको सच में कोई plant का पत्ता, या सच में किसी animal के हड़ी अगेरा मिली, जैसे यह एक टाइप का डाइनोसौर का structure है, हुली मैमोथ, साइबर, साइबरिया में मिला था, दूसरा, एमबर और हाड़न रेजिन, यह एक टाइप का पत्तर है, जिसके उपर आपको real life insect की dead bodies मिली थी, और यह insect, मतलब specific species के जो अब extinct हो चुके है, mold मतलब आपको तिव organism का चापा मिलता है, उससे आप बता सकते हो कि यह किसका चापा है, footprints मिलते हैं, cast मतलब क्या होता है, बहुत सालों तक आपके cavity में, mineral deposition के वज़े से कभी-कभी कोई नया structure form हो जाता है, तो वो mineral deposition के वज़े से जो नया structure form होता है, उसको बोलते है cast, और compression में structure form नहीं होता है, पर mineral deposition के वज़े से सिर्फ एक चापा आ जाता है, उसको बोलते है compression, paleontology useful है, phylojony पढ़ने के लिए, इसमें हम जो animals extinct हो गए, उनके बारे में भी जान सकते हैं, हमको organisms का missing link भी पता चल सकता है, organisms क्यों extinct हो है, उसके बारे में भी पता चल सकता है, तो सबसे पहले missing link का आपको example याद रखना है, यह example compulsory आपको board में पूछा जाता है, ठीक है, it is very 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 important, connecting link मतलब क्या होता है, जो animal और bird के बीच का connecting link, मतलब animal और bird के बीच का, या humans और animals के बीच का connecting link होता है, जैसे कि एक ही animal में दोनों characters देखने को मिलते हैं, जैसे अगर हम amphibians और reptiles के बीच का connecting link देखें, तो उसका example आएगा, साइमोरिया, और अगर हम reptiles और birds के बीच का connecting link देखें, तो उसका example आएगा, Archaeopteryx, ये देखो, ये एक type का animal है, जिसमें reptiles के भी characters हैं, और birds के भी characters हैं, इसमें reptiles वाले कौन से कौन से characters हैं, इसके पास लंबी पूछ हैं, इसके पास पंजा हैं, इसके बॉड़ी में scale हैं, जैसे मगरमच की बॉड़ी में होता है, इनके पास एक ही हट्टी है, जो इनके सर से चालू होती हैं, और पूरा टेल तक continue होती है, इनके पास rib जैसा structure है, इनके पास एक ही sheep के दात हैं, जैसे alligator में होते हैं, इनके पास ऐसा sternum without keel, मतलब देहाख sternum, पर इनके पास keel नहीं है, outer protective layer नहीं है, इनके bones solid है, alligator जैसे heavy bones हैं, birds के bones खाली होते हैं, खोकले bones होते हैं, क्योंकि birds को उपर उनना होता है, और इनके जो हाथ हैं, वो ऐसे पंजे जैसे हैं, birds के हाथ में ऐसे digits नहीं होते हैं, ठीक है, तो इनके हाथ ऐसे पंजे जैसे हैं, और इनके पास फिफ दो पेर हैं, क्योंकि इनके उपर के जो दो हाथ हैं, वो wings में convert हो गया है, तो इनमें कुछ characters animals के हैं, reptiles और कुछ character birds के हैं, birds के कौनसे characters हैं, इनके पास feathery exoskeletor है, इनका जो ऊपर के दो हाथ हैं, वो wings में convert हो गया है, इनका जो मुह है, वो beak के shape का हो गया है, इनका skull bone अपने neck से completely fused है, इनके पास बड़ा सा खोपडी है, इनके खोपडी में बड़े बड़े दो खट्डे, जिनके अंदर इनकी आखे fixed है, large orbits, इनकी जो bones है, पेर की bones, वो bird के जैसी है, इनके पास चार toes है, their hind limbs is with four toes, and first toe is opposible, इनके पास चार उंगली है, जिसमें से first वाली उंगली opposite direction में, जैसे मूर्गी में होती है, ठीक है, so from the above study, we can say, कि birds कहां से evolve हुए है, reptiles है, और ये किसने प्रूफ किया था, Huxley ने, और Huxley ने इनको क्या बोला, glorified reptiles, मतलब ये जो birds है, ये actually reptiles से आये है, ठीक है, so this is CT question, अब ये जो box है, ये मैंने अपने detail वाले lecture में बताया हुआ है, तो detail वाला lecture देखे, ये आपका homework है, आपको comment करना है, bellerno glasses किसके बीच का connecting link है, इसका connecting link क्या है, इसका connecting link क्या है, ये तो अभी आपन ने पढ़ा, amphibians और reptiles के बीच का connecting link है, ठीक है, तो ये आपको homework है, ये आपको comment करना है, इधर देखो, Archaeopteryx जो है, इसका first fossil fuel हमको, Jurassic, Germany में मिला था, it was discovered in 1861, जो British Museum में store किया गया है, और इसका second fossil fuel हमको मिला था, 1877 में, जिसका नाम था Archaeornis, जो हमको वापिस से Germany में मिला था, Berlin में, ठीक है, structure के basis पे अगर हम देखे, तो दो टाइप का हमको difference दिखाई देता है, एक homologus organ और एक analogus organ, homologus मतलब क्या होते हैं, इनका structure सेम होता है, बड़ function अलग होता है, आपको इधर पर examples compulsory पढ़ने हैं, क्योंकि कुछ भी example पूछा जाता है, इधर देखो, इन सबका हाथ का structure सेम है, बड़ सबका function अलग-अलग है, जैसे घोडे का function है, दौड़ना, वेल का function है, स्विम करना, बैट का function है, उड़ना, सबके bones का structure सेम है, बड़ function अलग है, तो same structure, बड़ different function, इसको बोलते हैं, homologus organ, और यह हमको अलग-अलग animals में देखने को मिलते हैं, और यह इससे पता चलता है, कि इनका ancestor common होगा, तो इसको हम बोलते हैं, divergent evolution या adaptive radiation, यह आपका CET question है, तो इससे अपने को क्या पता चलता है, कि structure से में हैं, मतलब इनका ancestors common होगा, सिविनों ने आगे जाके थोड़ा सा modification कर लिया होगा, तो एक ancestor से अलग-अलग species बने, इसलिए इसको बोलते हैं, divergent evolution, मतलब एक species से अलग-अलग species बने, next आता analogous organ, इसमें structure अलग रहता है, बट function सेम रहता है, जैसे butterfly का wings देख लो, और birds का wings देख लो, दोनों का structure अलग है, बट function सेम है, दोनों उठने में help करते हैं, यह आपका vertebrate, humans का eye है, यह octopus का eye है, इसका retina का position देखो, और इसका retina का position देखो, दोनों का position अलग-अलग जगे पहें, बट दोनों का काम क्या है, vision, penguins का flipper देखो, और आपके dolphin का flipper देखो, flipper of penguins and dolphin, दोनों का structure टोटल यह अलग है, बट दोनों swimming करने में help करते हैं, तो मैं यही चीज़ बोलने की कोशिश कर रही हो, structure अलग है, बट function सेम है, इसको बोलते हैं analogous organ, तो analogous organ में आपको convergent evolution दिखाई देता है, मतलब इनके पास कोई common ancestor नहीं है, बट अलग-अलग structure होके भी यह सेम function करते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं convergent evolution, यह question आपको CET में पूछा जाता है, ठीक है, तो homologous structure और analogous structure के बीच का difference क्या है, इसमें common ancestor है, इसमें common ancestor नहीं है, यह divergent evolution दिखाता है, यह convergent evolution दिखाता है, ठीक है, ओके, vestigial organs मतलब जिन organs को आपने यूज काना बंद कर दिया है, जैसे कि आपके आखों के आगे जो nictating membrane होती थी, आइस के आगे इदर पर एक membrane होती थी, जो चोटी सी, वो membrane अभी नहीं प्रेजेंट होती है, जो conjunctivitis से प्रोटेक्ट करती थी, आपना जो अक्कल डाड होता है, अभी वो अक्कल डाड किसी को आता है, किसी को नहीं आता है, अपनी जो टेल बोन है, वो एकदम दिन बदिन छोटी होती होती है, मतलब जो आप DNA स्टडी करते हो, तो आपको पता चलता है, कि DNA में भी धीरे-धीरे करके, hereditary changes हो रहा है, जिसके वज़े से new evolution हो रहा है, new species मिल रहा है, और इसमें एक चीज़ जो important बताई गई है, वो है, ATP is the energy source in all living organisms, तो यह पता निए क्यों बताया है, बट इधर से आपको बताया गया है, ठीक है, ओके, अभी मैंने बोला था ना, speciation के दो टाइप होता है, वो मैं आगे बताऊंगी, तो दो टाइप कौन से होते हैं, एक Allopatric Speciation होता है, यह same species के बीच में होता है, और एक Sympatric Speciation होता है, ठीक है, Allopatric Speciation में क्या होता है, Geographical Isolation होता है, मतलब यह रेखो, इनका Geographical Barrier आ गया, जिसके वज़े से इन्होंने अपना-पना नया पार्टनर दूंडा, और नये बच्चे पैदा किये, जिसके वज़े से न्यू स्पेशीज बना, इसको बोलते हैं, Allopatric Speciation, और इसको हम Adaptive Radiation भी बोलते हैं, This is very important for boards, Sympatric Speciation, Geographical Isolation के वज़े से होता है, और इसको हम Adaptive Radiation भी बोलते हैं, Allopatric, स्वारी, Allopatric को, Sympatric Speciation में क्या होता है, इसमें एक ही जोग्रिफिकल एरिया में रहे के, और्गैनिजम अंदर ही अंदर, अपना न्यू पार्टनर धूणने लग जाते हैं, और वो उसी एरिया में रहे के नया स्पेशीज बना लेते हैं, So this is called as Sympatric Speciation, इसको आप क्या बोल सकते हो, इसका एक्जाम्पल पिकलेट फिशिन लेक वेक्टोरिया वाला एक्जाम्पल जो 13 चाप्टर या 15 चाप्टर में दिया आगया है, वहां पर आप पड़ सकते हो, ठीक है, So Sympatric Speciation में एक ही एरिया में दो पॉपॉलेशन होता है, Allopatric Speciation में Adaptive Radiation होता है, जोग्रोफिकल बेरियर के वज़े से New Species बनते हैं, I hope you people are understanding, चाइड बॉक्स में आप लोगों को टाइम पास करने से फुरसत मिले, तो थोड़ा इधर पर भी देख लेन, रोमान्स चलते रहेगा, पर इधर पर ध्यान दो, ठीक है, So this is the difference between Simpatric and Allopatric, यह एक्जाम में आता नहीं है, आपके reference के लिए दिया है, तो इसको आप रीट कर लेना, hybridization क्या होता है, इस वेरी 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 इंपोर्टेंट, जब हम एक होर्स को एक डॉंकी के साथ यह कराते हैं, जब आप एक male donkey को female horse के साथ reproduce कराते हो, तो आपको खचर मिलता है, mule, केदावनात मूवी में दिखाया था ना, बड़े बड़े ग्रे कलर के donkey जैसे organisms थे, उनका मुँ donkey जैसा रहता है, मतलब हाइट donkey जैसी रहती है, बट मुँ गधे जैसा रहता है, तो अगर आप male donkey ले रहे हो और female horse ले रहे हो, तो आपको mule मिलेगा, अगर आप male horse ले रहे हो और female donkey ले रहे हो, तो उस बच्चे को हम हिन्नी बोलेंगे, दोनों में difference है, पर ये दोनों की दोनों organisms कैसे होंगे, इस चराइल, मतलब इनका gamut form नहीं होगा, पर आपकी में 64 chromosomes होते हैं, 64, 64, तो इसका gamut 32, इसका gamut 32, लेकिन मूल या हिन्नी में कितना होता है, 63 होता है, मतलब कुछ तो इदर पर गड़बड हो जाती है, जिसके वज़े से ये स्टराइल हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, ये स्टराइल हो जाते हैं, इन में मेल या फीमेल के gamut नहीं बनते हैं, ठीक है, लास्ट, सेकेंड लास्ट टॉपिक आता है, जियोलोजिकल टाइम स्केल, अब ये जो इतना बड़ा थियोरी भी है, इस इतने बड़े थियोरी को मैंने शॉट में लिखा हुआ है, देखो ये वाला पार्ट सबसे पहला लाइफ हमको कब देखने को मिला, 2000,000,000,000 अगो पहले, यानि के 2,000,000,000 अगो भी बोल सकते हो, इन दा फॉर्म अफ प्रोटेनोइट, लाइफ सबसे पहले कहां और इजिनेट हुई, सी वॉटर में, प्लांट्स ने लैंड पे आना, ग्रो होना स्टार्ट किया, फिशेश दीरे-दीरे करके इवॉल्व हुए, उन्होंने अपने वेरियेशन बनाए, और उनके टाउट बगेरा बनने लगा, उनके फिन्स बगेरा निकलने लगे, जिसका एक एक अग्जामपल है लोब फिन, यह देखो, यह आपकी लोब फिन है, इसको हम लिविंग फॉसिल बोलते हैं, क्योंकि पहले ऐसे माना चाता था, कि यह सारी स्पीशी इक्स्टिंग्ट हो गई है, बट इसका आपने को एक और्गानिसम, मतलब एक फिश का सैंपल देखने को मिला, इन दे यह नाइंटीन स्टिए इन ताउथ ऐसे लिए अमने आथा बोला कि जो स्पीशी एक्स्टिंग्ट हो गई थी उसका जिन्दा एक स्पीशी मिल गया, तो उसको हम बोल देते हैं लिविंग फॉसिल ठीक है, इस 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 यह लोब फिन, ठीक है, नेक्स्ट इस लिविंग फॉसिल जो हमको ताउथ एफ्रिका में मिला था, रेप्टाइल कहां से इवॉल्व हुए हैं, एम्पीबियन से, इनको हम फॉर्स्ट टू लैंड वर्टिब्रेट बोलते हैं, जो कि अबाउट 200 मिलियन यूर्स अगो बने थे, एंड सम रेप्टाइल कुछ रेप्टाइल को लैंड की लाइफ अच्छी नहीं लगी तो वह वापिस से पानी में चले गए, जैसे कि इस्थियो सॉर्स यह देखो यह ठीक है यह एक टाइप का डाइनसौर वाला फिश था ओके देन अराउंड 65 मिलियन यह अगो डाइनसौर्स एक्स्टिंग्ट हो गया है क्यों एक्स्टिंग्ट हो गया है नाचरल डिजास्टर के वज़े से हो सकता है एक्जाक्ट रीजन नहीं पता चला है अपने को आराउंड सेम टाइम जो बड़े-बड़े फॉर्न की स्पीशिस तीदे को इतने इनको और फोलते हैं तो दिरे-दिरे करके वीवी पैरस आनिमल्स का इवलूशन हुआ वीवी पैरस मतलब क्या होता है जो अंडा नहीं देते हैं जो डायरेक्ट अपने जैसे निव बच्चे पैसे पाधा करते हैं शुरू लाइक आनिमल्स जैसे मंकी इन्होंने तो एक्वेटिक सिक्स्टम की अगर हम बात करें तो वेल डॉल्फिन सील और सीका यह देखो यह आपकी वेल मच्छी है यह आपकी डॉल्फिन है दोनों में क्या फरक रहता है दोनों जैनेटिकली अलमोस्सेम है बस यह सोशली जादा फ्रेंडली नहीं होती है और यह सोशल हो चुके इनके पास ज्यादा फैटी टीशू होता है जिसके वज़े से इनको जल्दी थंडी नहीं लगती तो यह पोलारीजन में मिलते हैं और यह दिखने में काउज ऐसी होती बट यह एक्वेटिक फिश है ठीक है इस फ्लाइंग मैमल्स की अगर हम बात करें तो बैट और अगर फॉसोरियल मैमल्स की बात करें जो जंप करते हैं तो कंगारू रैट्स और जाड़ते रहने वाली मैमल्स की बात करें तो लेम्यूर्स याने कि आपके लंगूर वगेरा तो इस तरीके से अपना एवल्यूशन हुआ है अब अगर यह टेबल आपको लॉन करना है तो इसके लिए मैं एक सिंपल ट्रिक देती हूं इसका जो पीरियड है हाँ इसका पीरियड लॉन करने का ट्रिक और एपक लॉन करने का एक ट्रिक देती हूं जो डिसेंडिंग ओडर से स्टार्ट होता है ठीक है यह देखो इसका स्टार्टिंग किदर से होता है, पीरियड का ट्रिक दे रहे हूँ यह मेरा ट्रिक नहीं है, शोमूस बायोलोजी करके एक यूट्यूब चानल था, जिनको मैं फॉलो करती थी अपने मास्टर्स के डाइम पे, यह उस सर का ट्रिक है, और मुझे वो सर का पढ़ाया वह बहुत अच्छे से समझ में आता था, वो मास्टर्स लेविल का पढ़ाते तो मैंने यह ट्रिक उदर से देखा था, ठीक है, तो क्या था उनका ट्रिक, कैमल्स ऑफिन सिट डाउन केरफुली परहाप्स देयर जॉइंट क्रीग देयर जॉइंट ट्रिक यह हो गया पीरियड लर्न करने के लिए और एपोक लर्न करने के लिए एक ट्रिक है यह भी शौमू सर कही है क्या ट्रिक है प्लीज नहीं पुट पुट अभी अभी देखो एपोक का देख लेते हैं यह डिसेंडिंग और में जाना है आपको पहले है पी एपोक के यहाद रख सकते हों फिर उसके बाद आतार है अभी पीरेड को के से यहाद रख सकते हैं क्यामल्स का कैम्ब्रियम यह भी डिसेंडिंग ओडर में जाना पीछे से उपर ओफ्टन का और्डोविशियन सिट का सिलूरियन डी से डिवोनियन कैर्फुली से कार्बोनिफेरस परहाप से पर्मियन फिट टी जे और सी से क्या आएगा ट्राइस्टिक जुरैतिक और क्रिट तो यह से क्योंस कैसे आता है आपको से क्पूछ सकते पहले टॉर्यास का इसके क्रिटेश्य आता है तो आपको पूरा ओप्षिन में छो drug खालिए दो ट्रिक्स याद रखो जिससे आपको सीक्वेंस याद हो सके और यह प्लांट लाइफ और अनिमल लाइफ में से एक दो चीज़े जैसे एंगियो सपर्म कब आए और मैमल्स का यह देखो मैमल्स कब आए वह सब अगर देखना है अलिगोसीन इमर्जेंस ओफ ओरीजिन ओफ मैं यह एक प्लियोसीन वाला आप एक्जामपल देख सकते हो यह वाला एक एक्जामपल इंपोर्टेंट है एंगियो सपर्म के बारे में देख सकते हैं एक दो टेबल पढ़ लो नहीं तो पूरा ओप्शन में छोड़ागा तो चल चार चार पर जगाएं जिसके वज़ें से दीडीरे करके अपना जो बोडी स्ट्रेट होने लगा तीधर गया वो डाइग्राम को मैं चार पर से पहले लंबा होता था लेकिन ढीरे दीरे करके जैसे हमारी बोडि कुझा अपने हाथ भी ऑड़ी च्छोटे होते गई और फे 2.5% between dna of chimpanzee and man while between monkey and man it is 10% तो अपने सबसे nearest transistor कौन है chimpanzee ठीक है अभी देखो यह table बहुत important है इसमें से आपको तीन से चार चीज़े करनी है marsupial animals को क्या बोलते है pouched animals जैसे kangaroo आपका प्रॉसी में क्या आता है लेम्यूड और टार्सी ठीक है और old world monkey का एक्जामपल न्यू वर्ड मंकी का एक्जामपल और chimpanzee वगेरा किसमें आते पॉंजी डे में chimpanzee orangutan और gorilla आता है बस यह चीज़े आपको याद करनी है यह एक्जाम में पुछा जाता है match the column के लिए तो देखो जैसे जैसे humans evolve हुए बहुत सारे changes हुए जैसे कि अपना खोपड़ी का size बढ़ गया increase in the size of brain complexity जिसके वज़े से intelligence बढ़ा cranial capacity बढ़ी हमने दो पेर पे चलना चालू किया अपना जो पहले बंदर का हाथ होता था भी भी अगर आप देखोगे तो बंदर का हाथ न एक ही direction में रहता है पर अपना thumb opposite direction में रहता है ताकि अपने को अच्छे से grip मिले अपना posture straight रहता है अपने हाथ जो है वो छोटे रहते बंदर के हाथ लंबे रहते है अपना hind limbs pair लंबा रहता है दिरे दिरे करके अपना chin का development हुआ pelvic girdle का development हुआ अपना vertebral column का curvature सीधा हुआ हम आपने social friends बनाना start किये language start की drawing painting वगेरा sculpture वगेरा start किया tools वगेरा बनाना start किये तो यह सब क्यू हुआ cranial capacity के वज़े से brain को ज़्यादा साइज जगा मिलती है रहने के लिए जिसके वज़े से intelligence बढ़ता है आपके हाथ पे ज़्यादा घूम सकते हैं body अगर straight रहेगी तो देख सकते हैं इधर से लेके आप इधर तक देख सकते हैं उसी वपन पीछे का नहीं देख सकते हैं तो यह सारे के सारे evolution humans में हुए अब यह table learn करना है तो दिगंबर माली सर का एक trick था जो मैं जब an academy पे lecture लेती थी तो एक बच्चे ने मुझे बताया था तो यह मेरा trick नही पी थेकर्स दूसरा आता है रमैपी थेकर्स थीसरा अस्ट्रेलोपी थेकर्स फिर होमो हेबिलिस एच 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 फिर होमो इरेक्टर्स नियांडर्सल मैं होमो सेपियन तो आपको सबसे पहले यह learn करना है उसका appearance learn करना है होमो इरेक्टर्स को ape man बोलते हैं होमो हेबिल मैं कि किसका कितना करेमिल क्यूपडी कितना बड़ा है सबसे जाधा क्रेमिल कैसिटी यूमन सके बाद नियान अबर्ट तरोज पढ़ने के अभी वह अपना यह चालू है अगर आगे अगर अपन रोबुट बन जैंगे अपने सर से शिंग आने लगेगा क्या होगा पतानि य या इंसान एक्स्टिंग्ट हो जाएंगे, so this is your origin and evolution of life, I hope आपको ये chapter समझ में आया होगा, किसी भी topic में कोई भी doubt है, so मैं इसे request कर रही हूँ, उसका detail वाला वीडियो 1.5 के speed में देखो, मैं guarantee देती हूँ, आपको समझ जाएगा, ठीक है, चलो, कुछ MCQs solve कर लेते हैं, मेरा we get new organism, variation, genetic recombination कब होता है, जब crossing over होता है, तो जब आपस में information exchange करते हैं, तो new recombination होता है, जिसने जिसने वर्दान batch join नहीं किया है, आप वर्दान batch join कर सकते हो, इस पे आपका CET का पुरा का पुरा crash course लिया जाएगा, इसमें बहुत सारे mock test दिये जाएंगे, chapter wise mock test जिसमें आपको दिये जाएंगे, मतलब बहुत बहुत सारे MCQs मिलेंगे, जो बच्चा वर्दान one point हो join करेगा, और honestly सब कुछ follow करेगा, उसको definitely 95 plus से percentile आएगा ही आएगा, अगर शिदत से पढ़ाई करेगा, और वर्दान batch को follow करेगा, आप इंस्टॉल करने के बाद समझो आपको पैसे नहीं भी भरना है, आपको batch नहीं भी जोईन करना है, तो अभी आप ये free material section में जाके notes डाउनलोड कर सकते हो, इस chapter के notes भी मैं इसी material में अपलोड कर दूँगी, येस, तो I hope आपको पूरा lecture समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लगे, तो इसको जादा से जादा friends के साथ share करो, चानल पे new हो, तो चानल को subscribe करो, और वीडियो को like कर देना, ताकि मुझे motivation मिले, बहुत मेहनत करते हैं हम आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को free म में जादा से जादा महाराष्ट्रा के बच्चों की free में help कर सको, पर मैं अकेले कुछ नहीं कर पाऊंगी, इसमें आपको भी मेरी help करनी पड़ेगी, आपको ये चानल महाराष्ट्रा के कोने कोने तक पहुचाना पड़ेगा, ताकि सब बच्चे biology में अच्छा स्कोर कर सक बाई बाई एवरीबडी, all the best, I'll see you soon, control and coordination chapter लेने के लिए, अभी भी मेरे गले में इतनी ताकत नहीं है कि मैं वो chapter ले सकू, पर मैं वो chapter लूंगी, मैं पूरा portion खतम करूंगी, tension मत लेना, थोड़ा सा cooperate करो, अभी एक दो और low weightage वाला chapter लेंगे, ताकि कम time में खतम हो जाए और फिर control coordination chapter लेंगे, घाई मत करना, जिसको control coordination chapter पढ़ना है, वो लोग पुराना one shot videos देखो, मैं जब लूंगी तब आपका फिरते नया revision हो जाएगा, ठीके, bye bye, take care, see you soon, have a good day